12 जुन 2015 को पंजाब पुलीस का करीब 12 गाड़ियों का काफिला एक कुख्याद गैंक्स्टर को लिके कोर्ट में जा रहा होता है पेशी कराने के लिए पुलीस की गाड़ियों का काफिला कोर्ट पहुंसता है उस गैंक्स्टर की पेशी होती है पेशी होने के बाद जब उस गैंक्सर को वापस से जेल में शिफ्ट करने के लिए ये काफिला निकलता है और पंजाब के फगबड़ा जिले के आसपास पहुंसता है तो वहाँ पर अचानक दो गाड़ियां आती हैं रोकती हैं और उसमें करीब से 7-8 बदमाश निकलते हैं उनके सब के हाथों में बंदूके होती हैं राइफल होती हैं 70 पुलिस वाले जो काफिले में होते हैं उन सभी पुलिस वालों को एक किनारे खड़ा करते हैं वैन में जो गैंक्षर बंद था जिसकी कोर्ट में पेशी कराने के लिए पुलिस वाले लेकर जा रहे होते हैं उसको बाहर निकाला जाता है बाहर निकालने के बाद उसको आश के पास भंगड़ा करते हैं शायद वो जश्न मना रहे होते हैं कि इतने दिनों से हमने इसे जो मारने का सपना देखा था वो सपना आज पूरा हो गया नमश्कार मेश नाम है देवनात पांडय और आप देख रहे ही हैं बेडिय अफ नुज की क्राइम सिरीच खलनायक जिसमें हम आपको सुनाते हैं अपराओक के दोनिया के खबरे तो आज कल्लाक सरीच में हम जिस गैंक्सर के बारे में बात कर रहे हैं उसे पंजाब का Most Handsome गैंक्सर कहा जाता जिसका नाम था सुखा कहलोन तो क्यूं सुखा कहलोन के इतने निर्मम तरीके से हत्या की गई थी? आकर सुखा कहलोन कौन था उसे मारने वाले लोग कौन थे और क्यों उसे इतनी बेरहमी से मारा गया था उसके लाश के पास भंगड़ा किया गया था बताएंगे आज इस वीडियो में विस्तार सेगे करके लेकिन जैसे जैसे आप सुखा कहलोन की कहानी सुनते जाएंगे आप ये जानते हुए भी कि ओ गैंक्स्टर था उसके बार भी सुखा कहलोन के बारे में और भी जानना चाहेंगे हलाकि हम यहां पर किसी भी gangster को प्रामोट नहीं करते हैं ना हुई किसी तरह के आपरात को बढ़हाँ देने को कहते हैं आप लोगों से बलकी हमारा message वही होता है कि gangster बनना कही न कहीं बहुत ज़ादा है दुखत होता है पोरे परिवार के लिए लेकिन फिर भी गैंक्टर था तो उसकी गहानी सुनानी भी जरूरी होती है तो सुखा कहलोन बंजाब का एक ऐसा गैंक्टर जिसका 2001 से लेकर 2015 तक ऐसा आतंग था कि किसी को एक भी फोन आ जाता था कि मैं सुखा कहलोन बोल रहा हूं तो सामने वाला इतना दर जाता था कि सुखा कहलोन जो ही डिमांड करता था उसकी हर डिमांड पूरे होती थी सुखा कहलोन जब मरा जब उसकी मौत हुई तब उट 29 साल का था आप सोचिए, 28 साल की ओम्र में उसने 15 साल तो अपराद किया सोचे कब वो अपराद के दुनिया में आया होगा दरसल सुखा कहलोन सुरू से अपराद ही नहीं बनना चाता था उसका सपना था कि वो अपने पिता जी, अपने माता जी और अपने भाई के साथ अमेरिका जाए, वो वहाँ पर जाकर वो पढ़ाई लिखाई करे और वहीं पर सेटल हो जाए लेकिन उसका ये सपना पूरा नहीं होता एक गलती की वज़े से दरसल ये उस वक्त की बात है जब सुखा कहलोन दसवी का शात्र था और कहा जाता है इस दोरान उसके गाउं में कोई छोटा बोटा जगड़ा हुआ था और इस जगड़े में सुखा कहलोन का भी नाम दर्ज हो गया था जब F.I.R. हुआ था तो उसका नाम भी पुली स्थाने में F.I.R. में दर्ज हो जाता है जिसकी वज़ा से उसका पास्पोर्ट और विज़ा नहीं लग पाता जिसके बाद उसके पिता, माता, भाई, सब लोग अमेरिका चले जाते हैं क्योंकि उन लोग का सब कुछ कम्प्लिट हो चुगा होता है तो अब सुखा को से उसकी मौसी के पास छोड़ दिया जाता है जो कि कपूर थला के कहलवा गाउं में रहती है वहाँ पर सुखा जाता है, अब वहीं पर रहकर अपना पढ़ाय लिखाई करता है लेकिन इस दोरान एक चीज हमें देखने को मिलती है जब बच्चे अपने माबाप के साथ महीं रहते हैं तो उन्हें शायद वो तालीम, वो संसकार नहीं मिल पाता है जो उन्हें मिलना चाहिए हलां कि हम ऐसा दावे के साथ तो नहीं कह सकते हैं सब के लिए नहीं कह सकते हैं लेकिन सुखा कहलोन के लिए तो बिल्कुल कह सकते हैं। सुखा कहलोन अपने मौसी के साथ रखकर बहुत ही उसे आजाधी मिलने लगी। वो कई तरह के लोगों को दोस्त मनाने लगा। उसमें लड़के भी थें, लड़कियां भी थी। और ऐसे से करते करते वो दिरे-दिरे गलत संगत में पढ़ता चला गया। अब जब वो गलत संगत में पढ़ रहा था तो उसे इससत बहुत मजा आता है। वाकरी में देखने को मिलता है जब पढ़ने के लागा कोई और काम कहा जाता बच्चों को तो उनको मजा भी बहुत आता, सुखा कहलोन के साथ भी यह हुआ, लेकिन इन सब में अच्छी चीज यह रही कि सुखा कहलोन को एक लड़की से प्यार हुआ, और वो लड़की एक रेजॉर्ट मालिक के बेटी थी, अब वो लड़की भी सुखा से साधी करना चाहते थी, सु तो उनको के साधी बहरें, आपको लिवीए प्याद्य कराए, लेकिन इन सुका कहलोन को एक रेजय करनाया कैसिए और उसकी वाइफ में टैक्षी किसी चलाने का गाम हुआ, और उसकी वाइफ वहाँ कर वहाँ किसी अच्छी nostal में हैं के जंदगी चलती है लेकिन उन दोनों की जो शादी की जंदगी थी वो जादा देनों तो चल नहीं पाई आपसी खटपट होने लगा और कहा जाता है कि सुखा कहलों की पत्नी का किसी से वहाँ पर अफेर शुरू हो गया था इसलिए इन दोनों के बीच में और भी जादा मन मुटा होने लगा लेकिन कहीं न कहीं ये ताल मेल जो था वो नहीं बन पाया इसके बाद सुखा वहाँ से निराश होकर वापस पंजाब आ जाता है और पंजाब आने के बाद वो फिर से वही सब करने लगता है जो यहां से जाने से पहले सब कुछ कर रहा आता है यानि कि उसके जब शादी टूटी तो उसका दिल और जादा टूट गया होगा और ऐसा हम कह सकते हैं कि सुखा कहलोन इसके बाद उसके आगे पेचे कोई देखने वाला नहीं था तो कई सारे लोगों के साथ में रहने लगा लेकिन इन सब वारदातों के बीच में सुखा कहलोन ने एक ऐसे वारदात को अंजाम दिया जो उसकी मौत की वज़ए भी मनी दरसल सुखा कहलोन ने एक लबली बाबा नाम के बदमाश को जो की जिम भी अपना चलाता था उसके जिम में घुस कर बहुत सारे गोलियां मारती और लबली बाबा की वही पर मौत हो गई लबली बाबा, प्रेमा लहौरिया, सोनु बाबा और विकि गोंडर का काफी करीबी था अब इन तीनों के वीच इसी बात को लेकर विबाद हो गया विकी गोंडर, प्रेमा लाहॉरिया और सोनु बाबा ये सब सुखा कहलोन के जौने दुश्मन बन गए सुखा कहलोन अब वहाँ से निकल गया, फरार हो गया और वो किसी और राजज में, यानि कि राजस्थान में चला गया राजस्थान में जाके भी वो लूट, चोरी जैसी बड़ी-बड़ी घटनाओं को अंजाम देने लगा राजस्थान पुलिस से कई बार उसका सामना हुआ, पंजाब पुलिस उसे खोजी रही थी अब उसने इसके बाद एक बड़ी वारदात को अंजाम दिया करीब चार किलो सोना लूटा और कुछ नगदी लूटा और वहां से वो अंडरग्राउंड हो गया करीब छे से साथ महीना तक वो अंडरग्राउंड रहा, कहीं छिपा रहा लेकिन तभी पुलिस को ये सुचना मिलती है पंजाब पुलिस को कि सुचा कहलोन पंजाब का जो most wanted gangster है वो पश्यम बंगाल के इस इलाके में छिपा हुआ है और उसकी हालत बहुत जादा खराब है, पंजाब पुलिस पुरी योजना बनाती है और दबिश देने के लिए निकलती है और सुचा कहलोन को पकड़ लिया जाता है, कहा जाता है कि सुचा कहलोन जब पकड़ा गया था तो उसकी हालत बहुत ज़ादा दहनियत थी उस समय तबियत बहुत ज़़ादा खराब था और उसका इलाज भी चल रहा था, इन सब के बावचूद भी आप अगमार की कटिंग लेखिए, सुचा कहलोन की रफ्तार हुआ और उससे वापस पंजाब लेकर आया गया, पंजाब के जेल में उससे शिफ्ट कर दिया गया सुचा कहलोन जेल में जाने के बाद और भी जादा कौंखार हो जाता है, जेल में जाने के बाद उसे मालूम चलता है कि जब उसने लबली बाबा की हत्या के थी तो सोनु बाबा उस मामले में गवाह है जो कि लबली बाबा का भाई का आ जाता है, सोनु बाबा को फोन करके जब सोनू बाबा गिरफ्तार हुआ था सोनू बाबा ने बताया था कि किस तरह से वो जेल के अंदर से ही लगातार फोन करके धंकी देता है हाला कि सुखा कहलों जेल के अंदर से बैट कर ही अपना सोशल मेडिया अपडेट करता रहा था वहाँ पर जो क्या कर रहा है सब कुछ अपडेट करता था सुखा कहलोन एक बहुत बड़ा गैंक्टर था उसके ओपर एक पंजाब में फिल्म भी बनाई गे थे शूटर जिसे कि जैर अंधावा ने सुखा का करेक्टर प्ले किया था हाला कि वो पंजाब में किया वो फिल्म रिलेज ही नहीं हो पाई क्योंकि सरकार का कहना था कि अगर ये फिल्म रिलेज होती है तो जो गैंक्टर का जो चलन है वो बहुत उससे बढ़ावा मिलेगा क्योंकि सुखा कहलोन को आज भी कहीं न कहीं पंजाब की जो जनता है ये जानते हुए भी, हम सब खों नहीं कह रहे हैं लेकिन सोचल मीडिया पर आप जाएंगे देखेंगे तो सुखा कहलोन पंजाब का सबसे ज़ादा पसंद किया जाने वाला गैंग्चर है जबकि ये जानते हुए भी कि सुखा कहलोन एक अपराधी ताग गैंग चाथा इसके बाद भी सुखा कहलोन को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है खेर वो तारीक भी आजाता है 12 जुन 2015 का जब जिन सुखा कहलोन को गोली मारकर मौत के घाट उतार रहा गया था उसे मारने वाले थे विकी गोंडर, प्रेमा लाहोरिया और उसके करीब बहुत सारे साथी थे जो उस सुखा को मारने में बहुत ज़्यादा उनका एहम रोल था खैर आज सुखा को मारने वाले कोई जिन्दा नहीं बचे हैं, उनकी भी पुलीस एंकाउंटर में मौत हो चुकी है लेकिन कहा जाता है कि इन सब के पीछे सुखा को मारने के पीछे वही था लबली बाबा की हत्या की वज़ा जो थी वही में थी अगर लबली बाबा की हत्या सुखा कहलोन ने नहीं किये होती तो शायद विकी गॉंडर जो उसका दोस्त था वो उसे मारने के लिए इतना ज़्यादा उसाहित नहीं होता कैर सुखा कहलोन की कहानी में बहुत सब कुछ है अगर हम आगे कुछ बताएंगे और जादा बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो आप सोच रहे हैं कि सुखा कहलोन के बारे में आपको हम पार्ट वाइस बताएंगे एक ही कैसे कहानी सुखा के बारे में बताएंगे कि आप सुनकर मतलब आप सुनेंगे तो आपको यकीन करना मुश्किल हो जाएगा कि सुखा कहलोन वाकई में एक छोटा सा दिखने वाया लड़का आप उसे अंदाजा लगाईए कि जब उसकी मौत होई 28 साल का था 2000 से 2015 तक उसने अपराद किया 15 साल तो उसका अपराद में निकल गया यानि कि 13 साल के उम्रे में उसने अपराद सुरू किया था खेर सुखा कहलोन गैंक्सर क्यों बना इसके पीछे अगर जस्टिफाई किया जाया तो शायद कुछ कहना मुश्किल नहीं अगर उसके पिता के साथ पहले चला गया होता अगर अमेरिका तो शायद आज सुखा जंदा होता और अगर उस दिन जो उसके गाउं में लड़ाई होई थी लड़ाई नहीं होई होती तो भी शायद सुखा जंदा होता अपनी मौसी के घर पर नहीं रहता वो अपने पिता के साथ ही रह रहा होता अगर उसके पिता अमेरिका नहीं जाते उसी गाउं में रहते हैं तो शायद अगर घर वालों का सपोर्ट होता जब बच्चे माबाप के साथ रहते हैं तो उसका बहुत जादा असर पड़ता है तो वो भी आज इतना बड़ा गैंक्सर बनके उसकी मौत नहीं हुए होती खैस सुखा कहलोन के बारे में आपकी क्या राय है नीचे चलूर बताईएगा और सुखा कहलोन के बारे में कल हम आपको बताएंगे दूसरे पार्ट में कि आगे सुखा कहलोन की मौत के बाद क्या क्या हुआ था तो आप बने रहें BDF News के साथ और जिस तरह से आप हमें लगतार सपोर्ट करते हैं इसे तरह से समर्थन कीजिएगा आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपके कॉमेंट आते हैं तो सुनकर पढ़कर बहुत अच्छा लगता है कई सारे लोगे कहते हैं गैंक्सर कल्चर को हम बढ़ावा दे रहे हैं अपराधियों के बारे में बता के तो हम आपसे बिल्कुल कहते हैं हम गैंक्सर कल्चर को बढ़ावा नहीं दे रहे हैं बिल्कि हमारा उद्देश यह होता है कि इन अपराधियों के बारे में आप जानिए के लिये